सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? सो, आज मैं आपके लिए एक Breakfast recipee लाई हूँ। तो देर न करते हुए चलिए हम आलू चीज़ी टोस्ट बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो सबसे पहले अब हम बनाएंगे हरे धनिए की चटनी। तो हमने यहाँ पर कुछ चीज़ें ले ली हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा मिक्सी जार ले लिया, उसमें हम दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डालेंगे और काफ़ी सारा हरा धनिया जिसे मैंने वॉश करके चॉप करके रखा है। चॉप नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, बस वॉश करके यूज़ करेंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक का और अब हम अपने मिक्सर जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी, जिस भी कंसिस्टेंसी में आपको पानी की ज़रूरत है। फिर से मिक्सी करेंगे और हमारी झटपट से दो से तीन मिनट में हरे धनिया की चटनी फ्रेशली बनकर तैयार हो चुकी है। तो हमारा फर्स्ट स्टेप हो चुका कंप्लीट। अब नेक्स्ट स्टेप के लिए हम बनाएंगे आलू की पेस्ट। उसके लिए यहाँ पर मैंने दो बड़े-बड़े उबले हुए आलू ले लिए थे, जिन्हें मैंने दो विसल लगाकर बॉईल किया था। हम उसे पोटैटो मैशर से अच्छी तरह से मैश करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल पेस्ट बना देंगे, ऐसे मैश करेंगे। उसके बाद हम उसमें डालेंगे हल्दी, दो से तीन पिंच हल्दी के, दो से तीन पिंच नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर मैंने चाट मसाला लिया है वो भी डालेंगे और इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से प्रेस करते हुए हमें इसे सेट करना है। चाट मसाला अगर है अवेलेबल तो ज़रूर डालिए, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब हमने आलू की पेस्ट बनाकर तैयार कर ली। सेकंड स्टेप भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं Sandwich बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो उसके लिए हमने यहाँ पर ले लिया है बटर, जो कि मेल्टेड है, मतलब रूम टेम्परेचर पे है, वो मेल्ट हो गया है काफ़ी। साथ ही मैंने यहाँ पर प्रोसेस चीज़ ले ली थी, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। ये प्रोसेस चीज़ है, आप अपनी पसंद से कोई भी चीज़ ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पे उबले हुए आलू, इन्हें भी मैंने कट कर लिया है इस तरह से बारीक पतला। प्याज ले लिए थे जिसे मैंने पतली लेयर में काट लिया है, टमाटर भी काट लिए हैं। आप चाहें तो शिमला मिर्च भी काट सकते हैं, खीरा भी काट सकते हैं अपनी पसंद से। और जो आलू की पेस्ट हमने बनाई थी पहले, और जो हरी चटनी हमने पहले बनाकर तैयार की है, और कुछ वाइट ब्रेड की स्लाइसेस। तो सबसे पहले हमने दो वाइट ब्रेड की स्लाइसेस ले ली और उन पे हम लगाएंगे हरे धनिया की चटनी जो हमने सबसे पहले बनाई थी। आप चाहें तो एक साइड हरे धनिया की चटनी लगा सकते हैं, एक साइड टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं, या चाहें तो दोनों साइड हरे धनिया की चटनी लगा लीजिए।
इवन चाहें तो आप मियोनीज भी यूज़ कर सकते हैं। जो फिलिंग होती है लास्ट में Sandwich की, वो हमारी ऊपर होती है कि हम कैसी पसंद करते हैं। सो मैं दोनों साइड हरे धनिया की चटनी लगा रही हूँ। उसके बाद एक से डेढ़ बड़ा चम्मच हमने जो आलू की पेस्ट ली थी, वो एक ब्रेड पे अप्लाई करेंगे और इस तरह से प्रेस करते हुए उसको इक्वल करेंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से ब्रेड के चारों कॉर्नर्स पे वो फैल जानी चाहिए। स्पून को प्रेस करते हुए हमें इसे सेट करना है, जो कि अब सेट हो चुका है। अब हमने जो प्रोसेस चीज़ ली थी, ये प्रोसेस चीज़ है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, इसे मैंने कद्दूकस किया है। अब हम वो अच्छी तरह से एक ब्रेड के ऊपर फैला देंगे। उसके बाद है टमाटर, प्याज और आलू का टर्न। आप जो भी सब्जियां चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम वो सारी इसमें ऐड कर लेते हैं, प्याज, आलू, टमाटर। फिर से थोड़ी सी चीज़ इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे, काफ़ी चीज़ी चीज़ी सा लगता है अंदर साइड से ये। और नेक्स्ट ब्रेड से इसे कवर कर लेंगे। अब उसके बाद हम लास्ट में इसके ऊपर अप्लाई करेंगे थोड़ा सा बटर। जब आपके सारे ब्रेड टोस्ट बनकर तैयार हो जाएं, बस लास्ट का हमें उनको रेडी करना हो तभी हम बटर लगाएंगे। और उसे हमने टोस्ट मेकर में डाल दिया है। टोस्ट मेकर मेरा नॉन स्टिकी है, अगर बटर नहीं भी लगाएंगे दोनों साइड तो भी चलेगा, बट बटर से काफ़ी अच्छी क्रिस्पी लेयर आती है। और एक्स्ट्रा साइड्स को मैंने देखिए इस तरह से चाकू से बाहर निकाल लिया ताकि वो जले ना। अब हम दोनों तरफ से अच्छी तरह से दो से तीन मिनट इसे पकाएंगे और ये ओपन करने के बाद बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, आप चाहें तो इसे तवे पर भी बना सकते हैं।
तो देखा आप सभी ने, हमने बहुत जल्दी से और बहुत टेस्टी सा चीज़ी टोस्ट बनाकर तैयार किया है। सुबह की भागदौड़ में आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं और टोस्ट मेकर है तो उसमें भी बना सकते हैं। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी ये video पसंद आए तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं जब भी लेटेस्ट video डालूँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। सो अब मैं आपके साथ नेक्स्ट video में नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।